Hello friend, welcome back to Study Wire YouTube channel. MP PSC 2021, ठीक है, एक न्यू कैलेंडर जारी कर दिया एमपीपीएससी ने, और इस कैलेंडर में जो भी एग्ज़ाम 2021 में होने हैं वो प्रीलियम को लेकर हो, नई भर्ती को लेकर हो या फिर मेंस का रिजल्ट को लेकर हो, सारी चीज़ें यहाँ पर उन्होंने अपडेट कर दी है। तो हम उन्हीं सारी चीज़ों पर बात करेंगे। उससे पहले कि जो लोग भी इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे जुड़ी हुई जो भी अपडेट होगी न्यू, वो हम सारी चीज़ें आप तक पहुंचाते रहेंगे, ठीक है। तो आइए हम सारी चीज़ें देखते हैं। यहाँ पर जैसे ही अगर आप सर्च करोगे, आपको अगर ढूंढना है तो आप पीएससी, ठीक है, पीएससी सर्च करोगे, एमपीपीएससी कर लो, तो आप मेन साइट पे जाना है आपको, ठीक है, एमपीपीएससी। और यदि आप यहाँ देखोगे तो व्हाट्स न्यू, ठीक है, आपको जाना है यहाँ पर, जो भी अपडेट होती है वो आपको हमेशा यहीं पर मिलेगी, ठीक है। तो व्हाट्स न्यू पर अगर आप जाओगे तो यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। सबसे पहले ही जो भी न्यू अपडेट होगी वो आपको हमेशा ऊपर ही दिखेगा। तो यहाँ पर ये कैलेंडर दिख रहा है, ठीक है, एग्जामिनेशन कैलेंडर 2021, और ये अपडेट हुआ है 9/7/21, मतलब आज के ही दिन। तो आप जैसे ही इसे ओपन करोगे तो एक नोटिफिकेशन जो है आपके सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है, डाउनलोड होके। तो ये कैलेंडर आपके सामने है। अगर आप यहाँ देखोगे तो मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग कैलेंडर 2021, ठीक है। अगर यहाँ आप बात करोगे जितनी चीज़ें अपडेट है वो सारी अपडेट पे हम बात कर लेते हैं, चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। तो राज्य सेवा परीक्षा 2019 की जो हुई थी, ठीक है, तो विज्ञापन आया था इसका 14/11/19 को, और इसकी जो प्रारंभिक परीक्षा हो चुकी थी 12/1/20 को, ठीक है, मतलब 12 जनवरी को जो इसका एग्ज़ाम हुआ था प्रीलियम 2019 का पेपर था, 2019 का विज्ञापन था, 20 में इसका एग्ज़ाम हुआ था। और प्रारंभिक परीक्षा परिणाम जो कि 21/12/20 को आ चुका था, और मुख्य परीक्षा जो है इसकी हो चुकी है, ठीक है, मतलब इक्कीस तीन, इक्कीस तीन इक्कीस से छब्बीस तीन इक्कीस तक हो चुकी है। और यहाँ अगर हम बात करें तो मुख्य परीक्षा परिणाम जो कि मेंस का रिजल्ट आना है वो अगस्त 2021 में आना है, ठीक है, और साक्षात्कार इसका होगा अक्टूबर 2021 में, ठीक है, और अंतिम चयन परिणाम भी जो हो जाएगा वो अक्टूबर में ही आ जाएगा साक्षात्कार के जस्ट बाद में, मतलब ज़्यादा समय नहीं लेंगे इसमें। फिर उसके बाद हम बात करें सेकंड जो वैकेंसी है यहाँ राज्य वन सेवा परीक्षा, जो कि ये दोनों एक साथ में ही कंडक्ट कराई गई थी, इसका प्रीलियम और इसकी प्रारंभिक परीक्षा, ठीक है, और इसका परिणाम भी साथ में ही आता है। पर यहाँ अगर हम बात करें कि इनका जो मेंस है वो अलग-अलग डेटों पर होता है, तो मेंस जो हुआ था राज्य वन सेवा परीक्षा का वो 19 सितंबर 2021 को होना है, मतलब अभी हुआ नहीं है, सितंबर में होना है। और इसकी भी जस्ट जो परिणाम होगा वो अक्टूबर में ही आएगा और नवंबर में इसका साक्षात्कार होना है, मतलब एक महीने बाद जो वन सेवा परीक्षा का साक्षात्कार होना है नवंबर में ही इसकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, मतलब अंतिम परिणाम आ जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं 2020 की जो वैकेंसी है, ठीक है, राज्य सेवा परीक्षा 2020, और इसका विज्ञापन आया था 2020 में 28/12/2020 को, और प्रारंभिक परीक्षा इसकी होनी है 25 जुलाई, मतलब इसी महीने में 25 जुलाई को होनी है।
और प्रारंभिक परीक्षा का जो परिणाम है वो अगस्त में जाएगा, मतलब अगस्त में काफ़ी खुशखबरी, एक मुख्य परीक्षा का रिजल्ट आने वाला है और यहाँ पर प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट होगा। वहीं मुख्य परीक्षा जो इसकी होनी है वो नवंबर में होना है, मतलब जो मेंस होना है वो नवंबर में होना है, तेईस से अट्ठाईस नवंबर 2021 के मध्य। और इसका जो परिणाम आएगा वो बाईस में आएगा, मतलब नेक्स्ट ईयर आएगा जनवरी में बाईस में, और साक्षात्कार होना इसका मार्च में, ठीक है। और अप्रैल तक अंतिम परिणाम आ जाएगा जो 2020 की वैकेंसी और जिसका एग्ज़ाम अभी होना है, ठीक है। और उसी आधार पर जो राज्य वन सेवा की जो 106 पोस्ट है उनका भी सेम है, जो प्रीलियम है सेम तारीख है 25 जुलाई को ही, अगस्त में इसका रिजल्ट आएगा। और यहाँ हम बात करें तो मुख्य परीक्षा का एक महीने का डिले रहता है, तो यहाँ हम बोल सकते हैं कि अक्टूबर में जो राज्य वन सेवा परीक्षा इसका मेंस हो चुका होगा और अक्टूबर में ही इसका परिणाम आ जाएगा, ठीक है। और दिसंबर में, और हम बोल सकते हैं दिसंबर 2021 तक जो है राज्य वन सेवा परीक्षा 2020 की है वो कंप्लीट हो चुकी होगी। परंतु वहीं पर हम बात करें कि राज्य सेवा परीक्षा जो है वो 2000 अप्रैल तक, मतलब अप्रैल 22 तक जाएगी, ठीक है। आगे और देखोगे तो नया कैलेंडर यहाँ 21 का हो गया है, ठीक है, 21 का आ गया है ये कि राज्य सेवा परीक्षा 2021 की जो सितंबर 2021 में इसका नोटिफिकेशन आने वाला है, जो 21 में इस वर्ष की जो वैकेंसी होगी, और नवंबर 21 में इसके क्या हो जाएंगे, एग्ज़ाम हो जाएंगे, और दिसंबर सॉरी नवंबर 21 में और दिसंबर में इसका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। मतलब हम यहाँ बात करें तो दिसंबर प्रीलियम का जो रिजल्ट है वो दिसंबर में आएगा, और दोनों यहाँ पर राज्य सेवा परीक्षा और राज्य वन सेवा परीक्षा दोनों का। और बात करें हम यहाँ जो मेंस होना है वो होना है मार्च में, मार्च और फरवरी में, और मई में इनका समथिंग रिजल्ट आ जाएगा। और लास्ट परिणाम हम बोल सकते हैं कि अगस्त 2022 और जून 2022 तक ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो मुख्यतः ये छः ही इसमें जिन्हें ज़्यादातर स्टूडेंट प्रेफर करते हैं, मतलब ज़्यादातर मोस्टली स्टूडेंट इन्हीं की तैयारी करते हैं। बाकी जो भी यांत्रिकी डिपार्टमेंट या फिर चिकित्सा डिपार्टमेंट से जुड़े तो उनके लिए भी खुशखबरी है कि दंत शल्य चिकित्सा परीक्षा 2019 की जो थी उसका प्रकाशन जो हुआ था 2019 में हुआ था, और ऑनलाइन परीक्षा जो है इसकी हो चुकी है, ठीक है। पाँच सितंबर सॉरी पाँच सितंबर में होने वाली है 21 में, और अक्टूबर तक इसका परिणाम आ जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार अगर आप देखोगे तो अभियांत्रिकी परीक्षा और ये सारा का सारा नीचे दे रखा है, आप इसे पढ़ लीजिए और स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी की सारी एक न्यू अपडेट है, जो कि एक खुशी की बात है कि चलो कुछ नई से कुछ अपडेट तो हो रहा है, कुछ एग्ज़ाम हो रहे हैं और धीरे धीरे जो भी चीज़ें हैं वो पटरी पर आ रही है, ठीक है। तो हम इस लेक्चर में तो यहीं पर रुकेंगे, पर जो भी इससे जुड़ी जानकारी हो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, जिससे जो भी स्टूडेंट इन एग्ज़ामों की तैयारी कर रहा है तो वो अपने बिल्कुल मोटिवेट होकर और एक सावधानी पूर्वक अच्छे से अपनी तैयारी करते रहें, ठीक है। Good luck.